नमस्कार खासकावार हम आपको देखा रहे हैं जो जूड़ी है रविदास जैन्ती से कहीं न कहीं मंत्री जो है इस समय पर गोवंद राजपूत जो कैबरेट मंत्री भी है और सुरकी बिधान सबाच छेत्र में लगाता रविदास जैन्ती के आउसर पर रविदास जैन्ती को बढ़ चाड़ कर मना रहे हैं हम आपको बता दें यह जैन्ती जो है रहतगर से शुरू ही है वही पर नगर परिषद बिलहरा और बेलहरा के बाद जैसी नगर में मंत्री ने रबीदास संतों का स्वागेत भी किया है और फूल मालाएं भी फेनाई है और साल स्री पल भेट किया है वहीं पर जो है रबीदास को भी यात किया है। सबसे बड़ी बात हमको बात बता दें कि संत श्री रविदाश जी महराज हिंदुस्तान में एक ऐसे संत है जन्योंने जू है इस भारत के इस राष्टी के लिए हिंदु संस्री की रूती को जागरत रखा है आप देखिए तुम तक न्यूज पर यह विशेश ख़़र हम है कि रविदाश की महराज की सोच आज हम 21 सदी में खुली सास ले रहे हैं अगर आज हम चादी बादी धर्व के नाम पर लोने करने को दयार है लेकिन उनकी इतनी बड़ी सोच सी समझ थी उस समय वरों ने कहा कि कुछ नहीं है हम सब एक हैं कोई हिद्वास की नाम पर लगा आए मुसलबां की नाम पर लगा आए स्टी के पिछड़ा के आगए कुछ नहीं है हम सब एक हैं एक ही ही हिश्वर के बनाए है वह हमारा एक है कि इस सब्सक्राइब करना है तब ही हम समझेंगे हम लोगों कर भी दाजी प्राज जयते बनाना सार्फाथ नहीं कहा था इंसान पैदा होने से जन्म से बढ़ा नहीं कोई निताग्या पैदा हो गया कोई टाटा प्रिदा के पैदा हो गया कोई बड़े अधिकार के पैदा हो गया पैदा होने से जन्म से आदमी बड़ा नहीं होता है आदमी बड़ा होता है विचारों से और समाज इतनी भावना के कर्म से अगर उसकी चार उत्म है उसकी सोच अची है उसकी भाउना अची है समाज इनमें काम कर रहा है तो वो बड़े से बड़े आज़ी से भी उपर है अगर उसका समान दुनिया के पूला देखे एसे दोईदाजी महराज जो उनकी सूच थी और सबसे कहा है हमारे पहले के जिनाओं नहीं रविया के सब्ड़े जितने लोग भोले लाट्रसाम दरेल सभी सब्ड़े कहा रविदाजी भाराज में कब कहा छेसो साल पर लिए कहा था ऐसा जाहूं राज में उनकी कल्क ना देखा एसा जाहूं राज में जहां मिले समझ को अन्द छुटे वरों सबसे रविदास रहे परसंद आज पताओं कोई हो रहा के नहीं हो रहा है झाल